मेरा नाम अब्दुल राशित और आप देख रहे हैं इंडियन बजट गेमर आज के स्वीडियों को बात करें वाले राइदन 5 3600 के बारे में यहाँ पर मेरे पास राइदन 5 3600 एम मेरे मुझे काफी टाइम पहले दिया था तो मैंने सुझा क्यों ने चलिए इस प्रोसेसर को किया जाए क्योंकि यह प्रोसेसर एक ऐसा प्रोसेसर है ना जो कि बजट सेग्मेट में भी आता है और काफी इंडियन मार्केट में पॉपलर होने वाला है और बड़ी बात नहीं होगी हो सकता हो आप मेंसे भी कई लोगों ने इस प्रोसेसर बेज पर PC बिल्ड किया हो तो कूलर स्टॉक ना लेने के वजाए वाटर कूल मतलब कूलर लिया हुआ है ताकि यहां पर हमें पर्फॉर्मेंस और रिजॉल्ट मिले वह बेस्ट ऑफ बेस्ट हो पहले मैंने सोचा था कि यार उसे ओवर क्लॉक करेंगे बायोस की तरफ से लेकिन अनफॉर्चनेटली बाय उस आपको मिला था अब बायोस अब बेट करनी के बाद इसमें फिक्स हो जाएगा फिर मैंने सोचा क्यों ना चलो यार इसे विंडोस के अंदर से ही ओवर क्लॉक किया जाए और ये वीडियो जो होगी वह एक यूनिवर्सल मेसर्ड होगा मतलब अब आप चाहें आसूस का एजरॉक का, MSI का, Gigabyte का, किसी भी ब्रैंड का Motherboard यूज़ कर रहे हो ये मतलब हर बंदे के लिए यूनिवर्सल होने वाला है अब बात कर लहते हैं overclocking के बारे में और instructions के बारे में और तूल्स के बारे में जिनकी आपको निट पढ़ने वाली है अब overclocking के start करने से पहले मैं बात करने चाहता हूँ अब आज की वीडियो के sponsors के बारे में जोखेए सेफकीज.net अगर आप चीप में PC game खरीदना चाहते हैं तो आप सेफकीज.net को चेक कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिक्षिन में इनकी वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है सबसे पहले दोस्तों आपको करना है वीडियो के डिस्क्रिक्षिन में जाना है राइजन मास्टर को डाउनोड कर लेना है और उससे इंस्सॉल कर लेना है एक बर जब यह चीज इंस्सॉल हो जा तो आपको इसे ओपन कर लेना है और creator mode पर चले जाना है वहाँ पर आपको एक option मिलेगा जिसे बोला जागा manual overclocking तो वहाँ पर आपको जाना है उस tab को आपको open कर लेना है अब यहाँ से आपको अपनी frequency को बढ़ा लेना है by default यहाँ पर लिखा होता है 3600 3600 को हटा के आपको लिखना है 4200 जो की आपकी frequency को at the end 4.2 GHz तक overclock कर देगा जितनी जगा पर 3600 लिखा है उसकी जगा पर आपको 4200 लिख देना है वही इसके नीचे आपको एक और column दिख रहा होगा जहाँ पर लिखा होगा voltage voltage पर जाके आपको बस डालना है 1.3125 अगर 1.3125 पर आपका system crash कर रहा है तो आप 1.33 भी check कर सकते हैं और वही जो maximum current limit है वो है 1.35 जो की बताया है या है AMD की तरफ से अब यहाँ पर आपको केवल apply करना है and test पर click कर देना है यह थोड़ी देर के लिए आपके CPU पर थोड़ा सा stress test करेगा यह check करने के लिए कि आपकी setting stable है की नहीं अब मेरा system यहाँ पर stable चल रहा है 1.3125 पर 4.2 GHz पर अब इस चीज़ को verify करने के लिए कि आपके system पर overclocking हुई है की नहीं आपको download करना पड़ेगा Cinebench R15 आप R20 भी download कर सकते हैं कोई issue की बात नहीं है अब आपको यहाँ पर CPU test करना है जो की एक तरीकी का benchmarking tool है एक बात जब यह complete होया तो आपको download कर लेना है IDA64 IDA64 basically मैं इसलिए download करवा रहा हूँ आपसे ताकि आपने system की stability और temperature को monitor कर सके हैं IDA64 से आपको बस stable 5 मिट का stress चलाना है यह application basically आपको confirm करा देगा कि आपका system यह वो काफी stable है और यहाँ पर आप temperature भी monitor कर सकते हैं जहाँ पर जो मुझे maximum temperature देखने को मिला है वो मिला है 65 degree Celsius और वही अगर आपका temperature 85 से जादा जा रहा है तो आपको थोड़ा सा down clock भी करना पड़ेगा क्योंकि जादा temperature आपके motherboard को damage भी कर सकता है अब finally आपने अपने Ryzen 5 3600 को overclock कर लिया है और यह message हर motherboard पर काम करेगा वेल तो दोस्तों यह तो इस वीडियो में आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक करें सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को कि कि लोग लाते रहते हैं इसे daily awesome content तो अन तक देखने के लिए thank you